हेलो फ्रेंस आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं सीट इंसी आटी इवीएस जो के आपके सीट एक जाम में 50 नमबर की आपको देखने के लिए मिलती है तो फ्रेंस अगर आप भी सीट एक जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप वीडियो को बिना स्किप किये हुए लाश्ट तक जरूर देखिए क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत ही जादा इंपोर्टेंट बहुत जादा यूज़फूल होने वाली है तो फ्रेंस अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो शुरू होने से पहले आप चैनल को एक मौसम के अनुसार अपना जो कलर है उसे बदलते रहते हैं कुछ फूल कांटेदार होते हैं कुछ फूल बेल पर ही उकते हैं तो चलिए हम इन फूलों के बारे में जानते हैं फूलों के बारे में हम स्टार्ट करते हैं पेड़ों पे लगने वाले फूल तो पेड़ों पे या हुआ हैnothing के आपके गुलाव और गुरष र जो फूल सिर्फ रात में खिलते हैं वो है रात रानी और हरसिंगार जो फूल दिन में खिलते हैं और रात में बंद हो जाते हैं वो हैं आपके कमल और सूरज मुखी वह फूल जिनको आँखे बंद करके भी खुसबू द्वारा पहचाना जा सकता वो है आपके गुलाब और वह फूल जिनके इस्तेमाल से दवाईया बनाई जाती है वो हैं आपके गुलाब और गुड़हल अब हम आगे बात करते हैं गुलाब के फूल को औसधी के रूप में भी प्रयोग में लिया जाता है गुलाब तुचा के लिए भी बहुत लाबदायक होता है यदि गुलाब जल में गिलिसरीन और नीवू का रसमिलात भी आ जाए तो इस मिक्स्चर को अपनी इसकिन पर लगाते हैं और अगर इसकिन जो है आपकी खास रूप नहीं देती है तो इसे लगाने से सरीर में यानि आपकी इसकिन में कहीं रूखापन है तो इसे मिक्स्चर की सायता से उस रूखेपन को भी आप दूर कर सकते हैं इससे आपकी इसकिन कोमल हो जाती है अब हम बात करते हैं बहीदा प्रिजम खान की लेफटिनेंट कमांडर बहीदा प्रिजम खान भारतिये नौसेना में एक पूरी परेड की कमवान सवाली थी और किसी भी सेना में यह बहुत यह बढ़ी बात मानी जाती है नेक्स्ट पॉइंट है इनके गांव का नाम धन्नामंडी है जो कि जम्मू कस्मीर के राज़आउरी जिले में इस्थित है नेक्स्ट बात करते हैं हम पोस्टल कोड की पूर्टल इंडेक्स नंबर पिनकोड यानी पोस्टल जो है इस पोड़ को छे डिजिट का एक यूनिट नंबर होता है और 16 अंक के नंबर में पूरे एरिया की जानकारी इसमें चुपी हुई होती है उन्हीं अंकों से हम में पता चलता है कि इस पोस्ट कार्ड को कहां पर वेजना है पॉइंट नंबर फर्स्ट आपका पहला अंक छेत्रों में से एक को इंगित करता है दूसरा अंक उप छेत्र या पोस्टल सरकल राज्यों में से एक को इंगित करता है तीसरा अंक छटाई राजस्वक जिले को दरसाता है फोर्थ पॉइंट आपका अंतिम तीन अंक बित्रड डाग घर को संधर्वित करते हैं अब हम बात करते हैं फ्रेंस कबड़ी खेल के बारे में तो कबड़ी खुले में दो टीमों के बीच खेला जाने वाला एक प्रकार का प्रमुक खेल होता है इसमें एक टीम में कुल बारे खिलाडी होते हैं खेलते समय साथ खिलाडी प्रतिक टीम में खेलते हैं और पांच खिलाडी अत्रिक्त होते हैं जब भी कोई खिलाडी घायल होता है तो उसकी ज दोनों पालियों के बीच पांच मिनट का इंटरवल यानि मध्यावकास होता है नेक्स्ट पॉइंट है आपका कवड़ी खेल का मैदान 11 मीटर लंबार 8 मीटर चोड़ा आयता का रूप का होता है यह दो बराबर भागों में बटा हुआ होता है अब हम बात करते हैं कवड़ी सब्सक्राइब में और आपका लाश्ट है बोलक लाइन का और यह सभी कवड़ी लाइन सापके खेल से संबंधित होती है अब हम बात करते हैं यानि लीफ के बारे में पत्ते रुमेदार होते पत्ते हाथी के कान जैसे होते हैं कटे फटे जैसे होते हैं और नेक्स्ट पॉ होते हैं नेक्स्ट है आपका बिस्नु चिंचालकर जी जो कि मध्यप्रदेश के इंदौर में रहते थे इनकी खास बात ही है कि यह सुखे पत्ते से बढ़िया बढ़िया चित्र बनाया करते थे नेक्स्ट बात करते हैं हम अम्रूद यानि ग्वावा के बारे में अम्रूद के पत्ते चोटे और खुरदरे होते हैं नेक्स्ट पॉइंट है अम्रूद के पेड़ पर फूल लगते हैं नेक्स्ट है अम्रूद के पत्तों को चबाने से दांट ठीक रहते हैं नेक्स्ट पॉइंट है अम्रूद के पत्तों में बिटामिन सी पाया जाता है अब का सिकार मगरमच का सिकार और साप का सिकार उनकी खाल के लिए किया जाता है उनकी खाल से अनेक प्रकार की बस्तूर बनाई जाते हैं और फिर उन्हें मार्केट में यानि बाजार में बेस दिया जाता है कस्तूरी हिरन को उसकी थोड़ी सी खुस्वू के लिए मारा जाता है और उस खुस्वू से इत्र यानी सेंट बनाया जाता है। जानवरों को मारने वाले लोगों को सिकारी कहते हैं। चट्टान पर 90 डिग्री का कोण बनाते हुए चला जा सकता है। पहार से उतरने को रैटलिंग कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आपका आम। आम के बारे में हम बात करते हैं। आम के गुदे में गोड़ोचीनी मिलाकर आम पापड़ë यानि मामिड़ी तांट्रा बनाया जाता है। किसी भी प्रकार का अच्छार लखने से पहले बरतनी को या फिर सीसी को धूप में सुखाये जाता है ताकि सीसी में नमी न रहे और सारी नमी निकल जाए अगर सीसी में यानि कांच के जो डब्बे होते हैं उन में थोड़ी भी नमी रह जाती है तो अच्छार आपका सड़ नेक्ट पॉइंट है अगर आपसे कोई पूछे के आपको बहुत सारे आम दे दिये जाए तो आप उनको एक साल तक कैसे खाओगे तो उसका उत्तर है कि आप आम आम का अचार बना के रख सकते हैं आप आम का आम पापड चटनी टौफी या फिर रस आदिक कई प्रकार की बना के उसे प्रिजर्ब कर सकते हैं यानि उसे सेफ रख सकते हैं नेक्स्ट पॉइंट है बैट के बारे में किसी भी ब्रैड या अन्य उत्पादन के पैकेट पर दी गई जानकारी से हमें उस सामान के बनने की तिधी तता उसके मूल का पता चलता है पैकेट से उस सामान क कब तक इस्तेमाल कर सकते हैं उसमें यह भी लिख्खा हता है उसमें इस्तेमाल हुई सामिकरी और सामान के बजन के बारे मं भी लिख्खा होता है इसलिए जागरुकनागरिक बनियोंक और कुछ जो हवा के साथ ब्रेड पर आते हैं यदि ब्रेड आधा खराब हो जाए तो उसे तोड़ कर ना खाएं क्योंकि वह पूरा ब्रेड ही खराब हो चुका है अब हम बात करते हैं सब्सक्राइब कर दो हजार पांच के अनुसार कच्छा तीन से लेके पांस तक के जो यानि पर्रावन अध्यन को छे थीमों में कैसे विवाजत किया गया है पॉइंट फर्स्ट आपका परिवार इवर मित्र पॉइंट सेकंड भोजन यानि फूर नेक्स्ट आपका पानी या आवास यानि सेल्ट फिप्त पॉइंट यात्र यानि ट्रेवल और आपका लास्ट पॉइंट चीजें जो हम बनाते हैं और करते हैं यानि ठिंक वी मेक एंडू अब हम बात करते हैं हाथी यानि एलिफेंट के बारे में हाथी को पानी और कीचर में खेलना बहुत ही पसंद है इससे उसके सरीर को ठंडक मिलती है और गर्मी से राहत भी मिलती है नेक्स्ट पॉइंट है हाथी के कान पंके जैसे होते हैं गर्मी लगने पर हाथी अपने काम कान को हिलाता है और फिर उससे उससे जो है हवा भी कर लेता है तीन महीने के हाथी का लगबग 200 किलोग्राम का बजन होता है एक बड़ा हाथी दिन में लगबग 100 किलोग्राम से जादा पत्य और जाड़ियां खा लेता है हाथी बहुत कम आराम करता है और एक दिन में केबल 2-4 घंटे ही हाथी सोता है नेक्स्ट पॉइंट है हाथी परेशानी आने पर एक दूसरे की हेल्प भी करते हैं एक जुन्ड में दस्या बारे हतनी और बागी बच्चे होते हैं जुन्ड की सबसे बोजुर्ग हतनी ही पूरे जुन्ड की नेता होती है और वही जुन्ड का नेत्रोत करती है नेक्स्ट पॉइंट है जब हाथी 15 से 14 साल तक हो जाता है तब हाथी उस जंड में नहीं रहता और जुन्ड को छोड़ करके चला जाता है अब हम बात करते हैं पंची यानी वर्ड्स के बारे में बसंतगोरी का नाम बसंतगोरी नाम की जो चडिया है ये गर्मिएों में टुक टुक करने से पेड़ों में छेद हो जाता है और पेड़ के तने में गहरा छिद बना के उसमें अंडे को रखती है अब हम बात करते हैं फ्रेंज सक्कर खोरा यानि सन वर्ड के बारे में सक्कर खोरा किसी छोटे पेड़े जाड़ी की डाली पर अपना लटकता हुआ गोसला बनाती है इसका गोसला बालों से और मकडी के जालों से पतली टहनिया घास सूखे पत्ते और रूई पेड़ की छाल इन सब के टुकड़ों और कपड़ों के चीथड़ों से अपना गोसला बनाते हैं अब हम बात करते हैं दर्जिन चिडिया यानि टेलर वाइड दर्जिन चिडिया अपने निकोईली चौंस से पत्तों को सिलती है और उनसे एक थैली जैसी संरचना बना लेती है जिससे पत्ता घोजले की तरह बंद हो जाता है और उसमें वो अंडे देती है नेक्ट पॉइंट है आपका चील बाज और गिद के बारे में यानि कायट से इगर वल्चर के बारे में चील बाज और गिद हम से चार गुना अधिक दूरी तक देख सकते हैं चील की पूंच खाने वाली होती है जिसमें बहुत ही खांचे होते हैं जमीन पर पड़ी हुई को चील को एक से दो किलो मीटर की दूरी से दिखाई दे जाती है मान लीजिए कि किसी बिल्डिंग पर बैठी है तो वहां से एक चीटी को देख सकती है जो कि धर्दी पर चल रही होती है गिद मरे हुए जानवरों को खाकर जगे को साफ कर देते हैं और आकास में उंचाई प देखТी है फिर उसमें से जो घोशला सबसे ज़यादा पसंद आता है उसमें ही वह अंडे देती है अब हम बात करते हैं अव्र sparked को weitere कि मेक्त्स कांटों की मेंडिंदि की मेड में अपना घोसला बनाती है ऐसी जगे वह गोंचला दुस्मनों से बचने के लिए बनाती है पीछे गुमा सकते हैं मेना के बारे में हम बात करते हैं मैना जटके से अपनी गर्दन आगे पीचे कर सकती इन सब को बिच्छा के कल्चडी रहती है या चोटे-चोटे कीडे मकोनों को खाती है और इनकी चोच अंदर से लाल रंकी होती है अब हम बात करते हैं कोई के गोंसले में लोहे के तार और लकडी की तहनिया जैसी चीज़ें भी होती है कोई कोई के गोसले में अपना अंडा देती है जिसे कोई अपना अंडा समझ के पालता है गोरिया यानि इस पैरों के बारे में हम बात करते हैं गोरिया अलमारी के उपर या फिर आएने के पीछे अपना गोसला बनाती है मतलब घर के आसपासी ये अपना घोसला बनाती है अब हम बात करते हैं कबूतर के बारे में कबूतर पुराने मकानिया खंडर में अपना घोसला बनाते हैं नेक्स्ट पॉइंट है सांप हमारे देश में चार तरीके के जहरी लिए सांप पाई जाते हैं जिनके नाम इस प्रकार से हैं फर्स्ट है दुबोईया सैकेंड नाग थर्ड है आपका करेंट फोर्थ है अफ़ाई अब हम बात करते हैं सांप के कुछ जहर से बचने के लिए उस ब्यक्ति को सीरम नाम की दवा दी जाती है जो सांप के ही जहर से बनाई जाती है नेक्स्ट पॉइंट है सांप के दान नुकीले होते हैं लेकिन वह अपने सिकार को चबा कर नहीं बलकि पूरा निगल जाते हैं और फिर आराम करते हैं जब तक उसक में साप जैसी मुद्रा होती हैं आप उस मुद्रा को स्री देवी की मूवी में देख सकते हैं जिसमें वह नागिन बनी हुई थी नेक्स्ट पॉइंट एक काल वेलिया जाती के रोसन नाथ जी अपनी जाते में बहुत मसहूर थे वह बहुत आसानी से खतरना को जैरी ले साप को पकड़ के पकड़ लेते थे उनके पकड़ने का तरीका काफी अलग था सबसे पहले वह अपनी धड़कनों को सांत करते थे जिससे वह सांप को पकड़ने जाते थे तब वह उनकी ध्वनियों को मैसूस कर पाता था जिससे उसे प्रतीत होता था कि इस सक्स से मुझे कोई खत्रा नहीं है क्योंकि यह सांत है नेक्स्ट पॉइंट है बीन तुम्बा खंजरी और धोल यह सभी सूकी लौकी से बनाए जाते हैं केवल धोल के अलावा बागी तीनों बाजे जो हैं सूकी लौकी से बनाए जाते हैं साप किसान का मित्र लेकिन कैंचुए को किसान का मित् और सांप किसान का मित्र भी है क्योंकि सांप खेतों में फसलों को चूहे से बचाने में भी मदद करता है यादे किसी ब्यक्ति को सांप काट ले और आप वहां पर खड़े हों तो सबसे पहले उस सांप का फोटो खींच लें और जब उस ब्यक्ति को अस्पताल ले जाया को काड़ा है तब वह डॉक्टर तुरंत मैं जाएगा कि इसको किस प्रकार का अंटी डूट है अब हम काने के कई प्रकार होते हैं जैसे के भून के उबाल कर और तल के और सेख कर यानि पकाने का जो साधन है वो भूनना उबालना और तलना और सेखना अब हम बात करते हैं उधियों के बारे में सरदियों में खेत में ही ताजी सबजीयों को मसालों के साथ एक मठके में भरकर और उसको सील बंद करके रख देते हैं पोईले के अंगारों में मठके को उल्टा रखकर सबजी को पकाया जाता है और इस पकी सबजी को कहते हैं उधियू गुजराती बासा में उधियू का मतलब उल्टा होता है उधियू के साथ मिट्टी के चूले में पकी बाजरे की रोटियों को खाया जाता है साथ में मक्खन दई और छाच भी ली जाती है अब हम बात करते हैं लिंग हू फेन के वारे में लिंग हूँ फेन साप के मास्ट से बनाया जाने वाला एक पकबान है जिसे होंग कोंग में खाया जाता है ब्रेल लिपी यानि ब्रेल स्क्रिप्ट लुईस ब्रेल फ्रांस के रहने वाले थे तीन साल की उम्र में वह अपने माता पिता के ओजार से खेल रहे थे और खेलते गठना गठी जिनसे इनकी आँखों की रोसनी चली गई लुईस बिरेल पढ़ाई में बहुत रोची रखते देते हुआ पढ़ने और लिखने के भूस सारे तरीके सोचने लगे और फिर उन्होंने एक तरीका निकाला जो बाद में लुईस इस क्रप्ट के नाम से जाना गया एक मोटे कागज पर एक नुकीली चीज जिससे कि छै बिन्दू को उभारा जाता है फिर उभरे हुई बिन्दू पर उंगलियों के सहारे इन्हें इस पर स्करके यानि चूर करके पढ़ा जाता है या ब्रेल लिपी कहलाती है या स्कृप्ट छै बिन्दू पर आधारेत हो अब हम बात करते हैं फैमिली यानि परिवार के बारे में नियूकलियर फैमिली एकल परिवार में माबाप और उनके बच्चे होते हैं जोइन फैमिली में जब के संयोग के परिवार में पूरा परिवार होता है जैसे कि दादा दादी चाचा बुगा और माबाप और बच्च जमीन को इन छेदों से हवा और पानी मिल जाता है और जमीन उपजाव हो जाती है कैंचुए मरत प्रतियों और पौधों को खाते हैं और इनके मल से जमीन उपजाव बनती है कैंचुए को किसानों का मित्र भी कहा जाता है क्यों कि वह किसान की मदद करते हैं खेद को उपजा हुआ रहता है रानी चीटी अंडे देती यह और सिफाई चीटियां बिल का द्यान रखती हैं काम करने वाली चीटिया भोजन धूड़ कर बिलतक लाती हैं इस प्रकार सभी चीटिया ön अपना अपना काम करती हैं चीटिया चलते संवें जमीन पर कुछ गंद चोड़ती हैं जिसे सुमकर पीछे आने वाली चीटियों को रास्ता आसानी से मिल जाता है अगर वह चीटि कहीं दूर निकल जाती है तो अपनी गंद की बज़े से बापस अपने इस्थान पर लोट आती है दीमक और तत्य ये भी समूह में रहते हैं अब हम बात करते ह समय लिखी जानकारी के बारे में तो इसमें ट्रेन का नंबर लिखा होता है ट्रेन का नाम लिखा होता है सफर सुरू होने की तारीक तथा समय लिखा होता है टिकेट प्रारंब होने का इस्थान लिखा होता है टिकेट समाप्त होने का इस्थान इसका नाम भी लिखा होता ह अब हम बात करते हैं मच्छर के बारे में तो फर्स्ट पॉइंट है आपका मच्छर हमारी सरीर की जो गंद है खास कर पैरों के तल्वों की और हमारे सरीर की गर्मी से ये हमें ढूंड लेते हैं मच्छर पानी में अंडे देते हैं डैंगू मलेरिया चिकुन गुनिया बीमारी मच्छरों के द्वारा फैलती है रुके हुए पानी या एकटा हुए पानी में मलेरिया के मच्छर पैदा हो पैदा होने से पहले ही मर जाता है क्योंकि उसको ऑक्सीजन नहीं मिल पाती अब हम आपको बताते हैं मच्छरों से बचने के कुछ मैटपूर उपाय तो घरों में डीडीटी का छिड़काप किया जाना चाहिए आसपास पानी को जमान होने दें पानी के बरतन टंकी और कूलर को साफ रखें मच्छरदानी का प्रयूग अवस्य करें जमा हुए पानी मिटी का तेल डालने पानी मच्छली यां डालने से मच्छली यां मच्छणों के अंड़ों को खा जाती है मक्छी के डाइरिया हैजर टाइफाइट आदि भीमारिया फैलाती हैं फ्रेंस अब हम बा लेने की चमता अधिक होती है नेक्स्ट पॉइंट है एगलू एगलू वर्फ के घर टुंडा प्रदेश में पाए जाते हैं घर को एक्सिमो प्रजाती द्वारा यह बनाते हैं और इन घरों को ही हम एगलू कहते हैं अब हम बात करते हैं असम के बारे में असम में घर जमीन से 10 या 12 फीट ऊपर होते हैं उचाई में बनाने की बज़े भारी बारिस और आपदा होती है यह घर बांस से बनाए जाते हैं और अंदर भी लखडियों का प्रयोग होता है असम में बांस तथा रसी के पुल बनाए जाते हैं यहां बारिस बहुत अधिक होती हैं कभी कभी घ के खाते हैं या देखने में सफेद सकरकंदी जैसा होता बल्म लकडि की छोटी नाव होती है जो केरल में पाई जाती है और पता कुण कीघते हैं केरल में एक जगे से दूसरी जगे जाने के लिए फेरी नाप का प्रयोग किया जाता है केरल में मसालों का बगीचा भी कहा जाता है कतक कली नरत केरल में होता है केरल में केले के फूलों से सबजी बनाई जाते है केरल में नारियल के पेड अधिक मात्रा में होते हैं केरल के न केरल में है केरल कोजी कोड का दूसरा सबसे बड़ा जिला मलापुरम जिला केरल में है राजस्तान के बारे में अब हम बात करते हैं राजस्तान में जो मिट्टी के घर बनाई जाते हैं घरों की दीवारे पहुत मोटी और इने लीप पोद कर सुन्दर बनाया जाता है और उन से के बारिस का सारा पानी इन टेंकों में जाके गरता है और बाद में इसे छान के उपयोग में लिया जाता है राइस्थान में बारिस बहुत कम होती है टेंक लगाओ 16 मीटर उंचा है और जो राइस्थान के जाल और पतनिया जलबार में है राइस्थान के जोदपूर में ख खेजड़ली गाउं के लोग पेड़ों को काठने से बचाने के लिए 300 साल पहले पेड़ों से चिपक कर खड़े हो गए थे आज 300 साल बाद यहां के लोग जो विस्नुई कहलाते हैं वे पेड़ों और जानवरों के प्रती संबेदन से लियानी जागरुक हैं और इनकी रच्छा भी करते हैं यहां सिकार करना और पेड़ों को काठना वज़ित है रेगिस्तान में होते हुए भी यह गाओं हरा बरा यहां जानवर बिना किसी डर के इधर उधर घूमते रहते हैं खेजड़ी गाओं यहां राजिस्तान में ही है जो कि खिचड़ी गाओं में खेजड़ी पेड़ पाय जाते हैं यह पेड़ रेगिस्तानी इलाकों में खू इसके लखडी से लोग अपनी चोकट भी बना लेते हैं तो फ्रेंस चलिए अब हम बात करते हैं स्री नगर के बारे में स्रीनगर में कुछ घर पहाड़ों में कुछ पानी में कुछ उचे परवतों और कुछ पत्थरों के बीच में होते हैं और इन पर लकडी के सुंदर तरे होते हैं और नदर से एक हर गदी है इन पर लखड़िंदी यह सुद्र डिजयाइं बनाई जाते हैं जो इसके च्छत पर होता है उसे खतś गोद कहते हैं कश्मीर से लचे घझार से बनें होते हैं कुछ एक्षार्ज को अकर्सित करती है कस्मीर travelled धानासियों की तेल में मख्चलियों को पकादोगी कस्मीर की भासा है कि अब में अक्सर होती और बर्फ भी पड़ती है यहां का मौसम ठंडा और सुहाना होता है यहां घर पत्थर और लकड़ी के बने होए होते हैं जिनकी छट छटें ढालू होती हैं अब हम बात करते हैं मृत सागर के बारे में फ्रेंस आपने अक्सर देखा होगा कि सागर में लोग ढूप जाते हैं लेकिन एक ऐसा सागर है जिसमें सरीर बिना किसी मूम्मेंट के तैय सकता है बैसे तो सभी सागरों में पानी में नमक होता है लेकिन मृत सागर दुनिया का सबसे नमकीन सागर है इसमें इतना नमकीन प पानी में 300 ग्राम नमक मिला दें तो उसका अनुपात पानी इस म्रत सागर में है मरे सागर में हम ऐसे तैर सकते हैं जैसे आराम से लेट रहे हो मरे सागर आपको जॉर्डन इजरायल और फिलीस्तीन के बीच में मिल जाएगा नेक्स्ट हम बात करते हैं बाग यानी टाइगर के बारे में बाग अंधेरे में हमसे 6 गुना बेदर देख सकते हैं बाग के मुझे हवा में हुए कमपन को भाप लेती हैं इस तितिक पता लग जाता है और इससे वह अंधेरे में रास्ता ढूंड लेता है बाग अपने तो फ्रेंस अब हम बात करते हैं लंबूर के बारे में लंगूर जंगल में उंचे पेड़ बैठ करके अपने आस-पास आती मुसीवतों को देखके एक तरह की आवाज निकालता है और अपने साथियों को संदेश देता है जिससे उसके साथ ही चोकरना हो जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपका रेगिस्तानी ओग के बारे में और रेगिस्तानी ओग पेड़ पाया जाता है जिसकी उचाई दस से 12 फीट होती है यानि 11 से 12 फीट और इसकी पंतियां बहुत कम मात्रा में होती हैं वहां पेड़ की जणे जमीन के अ 12 लोग इसके तनी के अंदर पत्रला साठाव डाल करकर पानी को निकालते हैं अब हम बात करते हैं विट्य वाली सब्जी यानि बैजी टेवल्ड के बारे में अधिकतर सब्छी या पौधॉं के फूणों की होती है कुछ सब्य पौधॉं का फल भी होती है गोड आंना और ह देश से आई हैं अब हम बात करते हैं बीजों के बारे में यानि बीज और सीड बीजों को प्राचिन समय में सूखी लौकी में रखकर उस पर मिटी का लेप लगा के रखते थे और नेम की पत्तियां इन्हें कीणों से बचाती थी पौधे स्वयम भी अपने बीजों को दूर जाता है तब आहें पौधा होगाता है यह स्वयम नासपाती भिंडी करेला टमाठांटी को आंड में भीज प़या जाता है मिट्टी में गोवर में लाने kート में purely बेह की बिजКी तुलना में जल्दी से अंकुरित हो जाते हैं क्वांकि कपड़े में बीज सांस लेने में सच्छम होता है यादे बीज को कपड़े में बांधिया जाए और उन में से आधे अंकुरित हो जाए तो आधे नहीं तो इसका कारण होता है कि भी छते ग्रिस्ते बीज बीज मैं से तूट गए बीजों में केड़ा लग चुके थे कुछ पौदे बिना बीज क उकते हैं जैसे गुलाब गन्ना और केला दी माइक्रोइसकोप से बीजों को बारी की से देखने पर पता चलता है कि भी जो में छोटे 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 छेद होते हैं इनकी मदद से बीज कपड़े में और कपड़े को रिसों पर चिपक जाते हैं यहां देखकर मास्टर को आ आद में देखा होगा और इसके इसका आपने यूज भी किया होगा यह एक तरह की चिपकन है जो चिपक जाती है और छोट जाती है तो फ्रेंस आपको यह वीडियो कैसी लगी है आप हमें कमेंट वोक्स में जरूर बताएं और आप ऐसी ही वीडियो और पाना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेश जरूर करें थैंक यू